नमस्कार दोस्तों, आज नाश्ते में क्या बन रहा है? चलिए आज बनाते हैं rice noodles. Rice noodles या चावल का बना हुआ नूडल्स बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही आसानी से अवेलेबल है, कहीं भी मिल जाएगा आपको स्टोर में या ऑनलाइन। अगर आपने पहले कभी ट्राई नहीं किया हो तो ज़रूर ट्राई करें एक बार। टेस्टी, बहुत टेस्टी है, बहुत ही आसान, जैसे नॉर्मल नूडल्स बनता है बिल्कुल वैसे ही बनता है। इसके लिए हमने डेढ़ सौ ग्राम rice noodles को, चावल का नूडल्स को जैसे पैकेट में लिखा है, ज़्यादा पानी डाल के उबाल के, ओवर कुक ना होने पाए, पानी निकाल के अच्छे से टैप वाटर से धो ले, धो के एक छोटा चम्मच तेल लगा के एक प्लेट में स्प्रेड करके रख दे कि चिपके ना। अब दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे एक पैन में, उसमें तीन से चार कलियाँ लहसुन आप अपने हिसाब से डालिए, मैंने तीन डाला है, तीन कलियाँ डाला है, तीन से चार कलियाँ लहसुन बारीक कटा हुआ डाल दे। अब इसमें हम डालेंगे स्लाइस किया हुआ एक बड़ा प्याज, एक बड़ा प्याज डाल दे और एक हरी मिर्च कटा हुआ। हरी मिर्च ऑप्शनल है, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप कर ले। और प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक ही हमें फ्राई करना है। और नूडल्स कुक करते समय बिल्कुल ख्याल रखें ओवर कुक ना होने पाए। और अच्छे से धो के एक छोटा चम्मच तेल लगा के बिल्कुल फैला के प्लेट में रख दे उसको। ये हमारा देखिए प्याज तैयार है, बिल्कुल ज़्यादा ब्राउन हमें करना नहीं है। इसमें जूलियन कटा हुआ वन फोर्थ कप हमने गाजर लिया, आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से, और कोई भी सब्जी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। वन फोर्थ कप जूलियन कटा हुआ गाजर, इसको एक मिनट के लिए भून ले, फ्लेम को तेज़ ही रखें। आप इसमें cabbage भी डाल सकते हैं, बंद गोभी डाल सकते हैं, लाल पीला bell peppers डाल सकते हैं। मैंने तो सिर्फ कैप, मेरे पास सिर्फ capsicum या शिमला मिर्च था वही लिया। अब एक शिमला मिर्च को, capsicum को हमने लंबे लंबे पतले स्लाइस करके रख दिए थे। थोड़ा इसको मिक्स कर लेते हैं, कोई भी सब्जी ओवर कुक ना हो। अब इस पे डाला है हमने one fourth cup sweet corn, हमने फ्रोज़न दिया है। अगर आप फ्रेश sweet corn use कर रहे हैं तो थोड़ा सा बॉईल कर ले पहले। और इस वन एक बड़ा चम्मच वन टेबल स्पून विनेगर डालेंगे, three fourth teaspoon soya sauce, एक छोटा चम्मच से थोड़ा कम सोया सॉस लें, एक बड़ा चम्मच श्रीराचा सॉस। श्रीराचा सॉस का टेस्ट बहुत अच्छा होता है। अगर आपके पास नहीं है श्रीराचा सॉस तो आप कोई भी चिली गार्लिक सॉस यूज़ कर सकते हैं।
और एक बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस या केचप। अब नूडल्स को डाल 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 देते हैं। नूडल्स डाल के अच्छे से हमें मिक्स करना है। और अगर आप bell pepper या cabbage या बंद गोभी यूज़ कर रहे हैं कोई भी सब्ज़ी, तो आप शिमला मिर्च जब हमने डाला तभी डाल लें, लेकिन एक दो मिनट के लिए सौटे कर लें। ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, थोड़ा सा क्रंच रहे। अच्छे से मिक्स कर ले। अब थोड़ा सा नमक डालें, नमक केयरफुली डालें क्योंकि जितने भी हमने सॉस डाला है उसमें नमक है। बाद में हम एक बार टेस्ट कर लेंगे, आप टेस्ट कर लें एक बार, अगर ज़रूरत हो दोबारा मिला लें, लेकिन एकदम से ज़्यादा ना मिलाएं। और टेस्ट रेसिपी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अगर आप नए हो मेरे चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और अगर यूट्यूब में देख रहे हैं, अगर कहीं और देख इस और किसी साइट में देख रहे हैं तो फॉलो कर ले प्लीज़, और लाइक शेयर करना ना भूलें। अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया इसको। ये हमारा बिल्कुल तैयार है नूडल्स, बहुत ही टेस्टी है, ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। Thank you, thank you everyone for watching.